हेलो मित्रों, गुड मॉर्निंग, राधे राधे, राम राम। आशा करता हूँ मित्रों आप लोग ठीक नहीं होंगे, क्योंकि समय समय बहुत विपरीत चल रहा, गर्मी भी पड़ रही है, बारिश भी हो रही है, आप लोगों को सामना भी करना पड़ रहा होगा कोचिंग आने जाने में, लेकिन कोई ज़रूरत नहीं है आने जाने की। मोबाइल पे आनंद लीजिए, मोबाइल पे चीज़ें आप लोगों को मिलेंगी। आइए मित्रों, कल हम लोग बात कर रहे थे, हमारा कल प्रतिशत प्रतिशत पे हम सारी चीज़ें बात कर चुके थे। किसमें? प्रतिशत पर। प्रतिशत हम सिलेबस के अनुसार, अपने UP POLICE के सिलेबस के अनुसार ज़्यादातर चीज़ें कवर कर लिए हैं। और चलिए आज आज हम लोग मित्रों बात करते हैं किसकी, लाभ और हानि की। कमेंट पे हमारे एक मित्र का आज सुबह फ़ोन ही आया था कि सर लाभ हानि स्टार्ट कीजिए, जिसमें दो तीन लड़कों ने ये बताया था कि भैया लाभ हानि स्टार्ट करिए। तो मित्रों आज हम लोग लाभ हानि पे वो चीज़ें बात करेंगे शुरुआत से कंसेप्ट और बेसिक के अनुसार। आज कम से कम हम लोग लगभग एक एक सवाल का दो से तीन टाइप, कितना, एक एक क्वेश्चन का दो से तीन टाइप, एक क्वेश्चन करेंगे उसका दो तीन टाइप देखेंगे। मतलब आप लोगों को चीज़ें वो मिलेंगी जो आपने आशा नहीं की होगी। मतलब एक क्वेश्चन का आपको दो प्रकार, तीन प्रकार हो सकेगा तो चार प्रकार मैं बताने का प्रयास करूंगा कि आप लोगों को जो प्रकार आपको अच्छा लगे आप उसको पकड़ लेना। चलिए, आशा करता हूं और आप लोग कॉपी पेन लेकर के ही बैठे होंगे। चलिए आज की क्लास बहुत धमाकेदार क्लास होगी, दमदार होगी। आइए मित्रों, और कॉपी पेन लेके बैठिएगा। हर एक क्वेश्चन का मैं कम से कम आपको दो से तीन टाइप बताने का प्रयास करूंगा। तीन टाइप हो जाए, चार टाइप हो जाए, लगभग लगभग तीन टाइप से कम नहीं बताऊंगा। चलिए आइए बात करते हैं मित्रों, हम बात करते हैं किसकी, लाभ और हानि की। मित्रों हमारा आज का टॉपिक है लाभ हानि। क्या है मित्रों आज का हमारा टॉपिक? लाभ और हानि। लाभ और हानि का मतलब प्रॉफिट एंड लॉस, ये इसका मतलब प्रॉफिट एंड लॉस की बात कर रहा है। चलिए प्रॉफिट एंड लॉस की बात, इससे हम चीज़ें बहुत अच्छे से परिचित हैं। कौन सी चीज़ हमें खरीदने में क्या लाभ हो रहा है, क्या हानि हो रही है, इससे हम लोग बहुत अच्छे से परिचित होते हैं। बचपन से, प्राइमरी से चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं, क्योंकि हमें कहाँ फ़ायदा हो रहा, चीज़ें फ़ायदे के लिए हम लोग ज़्यादा भर, यहाँ के लिए हम लोग ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, यहाँ के लिए एकदम कम एक्टिव रहते हैं। तो हर इंसान अपनी लाइफ में एक फ़ायदा ही चाहता है। चलिए ज़्यादा बात ना की जाए, अब आके बात करते हैं मित्रों हम टॉपिक पे। आइए मित्रों लाभ और हानि पे। पहले हम चीज़ों को छोटी छोटी चीज़ें जानने का प्रयास करेंगे, आप लोगों को चीज़ें पता भी होंगी। चलिए एक बार थोड़ा सा और दोहरा लेते हैं मित्रों। क्रय मूल्य, इसमें हमारा पहला होता है क्रय मूल्य। क्रय मूल्य का मतलब मित्रों क्या होता है, आप लोग अपने मन में दोहराइए। क्रय मूल्य का मतलब क्या होता है? क्रय मूल्य का मतलब होता है जिस पे चीज़ खरीदी जाए। क्या?
खरीदी जाए। क्रय मूल्य का मतलब मित्रों हो तो मतलब ये होता है जिस पे चीज खरीदी जाए। आपको पता ही भी होगा अच्छे से। चलिए क्रय मूल्य, और इसका इसके बाद एक इसका छोटा भाई होता है विक्रय मूल्य। क्या मित्रों? विक्रय मूल्य। विक्रय मूल्य का मतलब जिसमें वस्तु बेची जाए, वस्तु बेची जाए। आशा करता हूं मित्रों आपको यहां तक बड़ा अच्छे से समझ में आया होगा। क्रय मूल्य का मतलब खरीदी जाए, जी जो रकम दे के वस्तु खरीदी जाए। जैसे ये मार्कर दस रुपए का खरीदा गया तो हमारी खरीदने की प्राइस क्रय मूल्य हमारा कितना, दस रुपए। तो क्रय मूल्य हमारा मतलब मित्रों है खरीदी गई वस्तु पे जो रकम लगे उसे खरीदा जाना। विक्रय मूल्य का मतलब वस्तु को बेचा जाए। क्रय का मतलब खरीदा, व्यय का मतलब बेचना। आइए मित्रों हम बात करते हैं, इसके बाद हमारा आता क्या है। जैसे हम मित्रों लाभ निकालें, क्या लाभ। अब यहाँ से हम लाभ निकालें, क्या लाभ। लाभ हमारा मित्रों का होता है, मित्रों लाभ हमारा होता है विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। मित्रों लाभ हमारा होता है विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। और मित्रों हमारी हानि होती है, हानि बराबर हमारा होता है मित्रों क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य। ये चीज़ें आपको भी मित्रों अच्छे से पता होंगी। अगर आपको नहीं पता तो एक बार थोड़ा सा लिख लीजिए, और बार-बार लिखने से बार-बार चीज़ें, जब बार-बार चीज़ें आपके निगाह में आएंगी, कोई भी वस्तु वस्तु अगर आपको अच्छी लगती है तो ज़्यादा प्यारी लगने लगती है। इसीलिए बार-बार चीज़ें जब दिखती हैं तो ज़्यादा अच्छी लगती हैं, बार-बार लिखने से ये चीज़ें ऐसी होती हैं। इसके बाद मित्रों हम लोग बात करते हैं, जैसे कि मान लीजिए बात आ जाए प्रतिशत, अब दो ये हमारी चीज़ें हो गई मित्रों। अब जैसे एक बात आ जाए प्रतिशत लाभ, लाभ प्रतिशत कितना होगा, कितना मित्रों, लाभ प्रतिशत। अब लाभ प्रतिशत हमारा मित्रों क्या होता है, इसके बाद हमारा एक होता है हानि प्रतिशत। क्या मित्रों, हानि प्रतिशत। लाभ प्रतिशत हमारा मित्रों का होता है, लाभ प्रतिशत हमारा मित्रों होता है लाभ बटे क्रय मूल्य इंटू सौ। ये हमारा मित्रों लाभ प्रतिशत हमारा होता है लाभ बटे क्रय मूल्य इंटू सौ। और हानि प्रतिशत हमारा मित्रों ये होता है, हानि प्रतिशत हमारा मित्रों होता है हानि प्रतिशत, लाभ और हानि हमें सदैव मित्रों क्रय मूल्य पर ही दिखानी है, ठीक है ना। हाँ, क्रय मूल्य इंटू सौ। मित्रों हमारे कहने का मतलब ये है, अगर हमें किसी चीज़ में लाभ दिखाना है, लाभ परसेंट, तो हम हरदम किसमें दिखाएंगे, क्रय मूल्य पे। अगर हानि प्रतिशत दिखानी तो मित्रों हमें सदैव खरीदी हुई वस्तु मतलब क्रय मूल्य पर, जो हमें खरीदने पे जो रुपया हमारा लगा होगा वो सदैव हमारा क्रय मूल्य होगा। और क्रय मूल्य पे ही हम लाभ और हानि दिखाते। कहने का मतलब ये है कि अगर देखा जाए लाभ प्रतिशत तो इसमें, तो इसका एक शाब्दिक अर्थ मित्रों ये निकला, जैसे कि बात कर दे अंश बटे हर, तो मित्रों सदैव हमारा हर पे क्या होगा, क्रय मूल्य। मित्रों सदैव हमारा यहाँ क्या होगा, क्रय मूल्य। और अंश पे मित्रों हमारा सदैव लाभ प्रतिशत या हानि प्रतिशत, क्या लाभ प्रतिशत या मित्रों हानि प्रतिशत हमारा सदैव यहाँ होगा। ये चीज़ें हमें अच्छे से, मतलब छोटी चीज़ें हैं लेकिन इनके बारे में हमें पता होना चाहिए। जब हम घां, जब यहाँ से मतलब जहाँ आप लोग पढ़ रहे हैं, इलाहाबाद में हैं या और कहीं हैं, बाहर हैं, फतेहपुर है, कानपुर है, लखनऊ है, कहीं से भी आप लोग पढ़ रहे हैं, तो आप जब घर पे जाएं, आपका छोटा भाई आपसे पूछे कि भैया लाभ का मतलब क्या होता है, तो आप बताएंगे लाभ, लाभ बटे क्रय मूल्य गुणे सौ। तो वो पूछे, पू-, पूछ ले भैया क्रय मूल्य को सदैव नीचे क्यों रखते हैं, तो आपको मित्रों ये बताना है कि, कि, कि बेटा हमें ह-, हरदम क्रय मूल्य पर ही लाभ और मतलब खरीदी गई वस्तु पर ही हमें लाभ और हानि दिखानी पड़ती है। तो जैसे पूछ ले भैया तो क्रय मूल्य को नीचे रखते हैं तो उसे बोल क्या सकते हैं, तो आप बोल सकते हो उसके अंश बटे हर, हर बोल सकते हैं। चलिए आइए मित्रों, ये हमारा रहा थोड़ा बेसिक का कंसेप्ट, आपको अच्छा जरूर लगा होगा आशा करता हूँ। चलिए अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता तो उससे अच्छी भी बात है, क्योंकि अगर आपको नहीं पता तो आप लोग जरूर नोट कर लेंगे। मित्रों ये हमारा था बेसिक, मतलब छोटी-छोटी चीज़ें प्रतिशत और इसमें लाभ और हानि में चीज़ें ये। और एक मित्रों एक बात ये रह जाती है अंकित मूल्य। अंकित मूल्य पर सदैव हमें क्या दिखानी पड़ती है मित्रों, एक हमारा बात रह जाता है अंकित मूल्य। अब आपको कह, अब आप, आप लोग सोच रहे होंगे कि भैया ये अंकित मूल्य क्या है। ये अंकित मूल्य होता किसी चीज, किसी वस्तु को, जैसे कि हम ये पेन खरीदे, फिर इसमें हम स्याही लेके डाले, स्याही का दस रुपये, पेन का दस रुपये, तो हमारे ये किसका अंकित मूल्य हो गया बीस रुपये, तो उसका अंकित मूल्य हो जाता है। जैसे किसी वस्तु का अंकित मूल्य दे दे पाँच, पाँच हजार, उसमें, उसमें अंकित मूल्य पर सदैव एक चीज मित्रों याद ये रखना, इसमें सदैव छूट दिखाया जाता है। क्या छूट दिखाया जाता है मित्रों, हमें अंकित मूल्य पर सदैव छूट दिखाई जाती है। चलिए आशा करता हूं यहां तक आपको मित्रों बात समझ में आई गई होगी। चलिए आइए हम यहां से बात करते हैं मित्रों, पहला टॉपिक साधारण प्रश्नों पे। हमारा आज का क्वेश्चन हमारा पहला क्या है, पहला टाइप मित्रों साधारण प्रश्न।
साधारण प्रश्न। ये मित्रों हमारा पहला टॉपिक है किसका? लाभ और हानि का। किसका मित्रों? लाभ। हमारा टॉपिक है आज मित्रों लाभ और हानि। तो पहला हमारी यह चीज इसमें फर्स्ट क्या है, फर्स्ट हम पढ़ने जा रहे हैं साधारण प्रश्न। अब फर्स्ट में से पढ़ने जा रहे हैं फर्स्ट टाइप, साधारण प्रश्नों में फर्स्ट टाइप। सर पहला क्वेश्चन लगाइए, क्वेश्चन देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है मित्रों। पहला क्वेश्चन है मित्रों, जैसे कह दे कि एक पंखा जिसका क्रय मूल्य बारह सौ रुपये है को पंद्रह सौ रुपये में बेचा जाए तो लाभ प्रतिशत क्या होगा। उसके कहने का मतलब एक पंखा है जिसका क्रय मूल्य बारह सौ रुपये है, अगर उसे पंद्रह सौ रुपये में बेचा जाता है तो उसका प्रतिशत लाभ क्या है। क्वेश्चन हमारा यही कह रहा है। चलिए, उसके कहने का मतलब एक पंखा है, क्या मित्रों हमारा क्या है, क्रय मूल्य। आइए भी मित्रों, पहले हम उसको बेसिक में बात करेंगे, फिर उसका दूसरा टाइप, फिर उसका तीसरा टाइप, मतलब लगाने का तीन या चार बार दो तीन टाइप से बात करेंगे लगाने क्वेश्चन की आज हम मित्रों बात करेंगे। तो पहला टाइप हमारा बेसिक है। बेसिक उसमें क्या दिया, क्रय मूल्य। क्रय मूल्य मित्रों कितना है उसका, बारह सौ। और विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य मित्रों उसका कितना है, पंद्रह सौ। कह रहा है बारह सौ की खरीदी गई, पंद्रह सौ का बेचा गया। तो मित्रों इसमें हमारा, अब इसमें हम निकालें क्या, लाभ। क्या निकालें, लाभ। लाभ बराबर अभी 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 हम आपको बताएं मित्रों, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। क्या मित्रों, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। और विक्रय मूल्य हमारा क्या है मित्रों, विक्रय मूल्य हमारा मित्रों इसमें क्या है, पंद्रह सौ माइनस क्रय मूल्य क्या है, बारह सौ। तो मित्रों क्या आ गया, तीन सौ। तीन सौ हमारा लाभ आ गया। अब पूछा है मित्रों उसमें कि लाभ प्रतिशत क्या होगा। क्या मित्रों, लाभ प्रतिशत, लाभ प्रतिशत पूछा है। तो मित्रों लाभ प्रतिशत का हमारा फार्मूला ये होता है, लाभ प्रतिशत बराबर लाभ बटे अभी आपको बताएं क्रय मूल्य इंटू सौ। ये हमारा लाभ प्रतिशत का मित्रों फार्मूला होता है। आप अच्छे से, से स्लो स्लो चलिए, कोई दिक्कत नहीं है मुझे आपको बताने पे। चलिए, ये लाभ प्रतिशत का फार्मूला है। तो मित्रों लाभ हमारा कितने का हुआ है, तीन सौ का। तीन सौ का लाभ मित्रों कहाँ से, क्रय मूल्य मतलब बारह सौ से। तीन सौ का लाभ मित्रों हमारा कहाँ से, क्रय मूल्य बारह सौ से। क्रय मूल्य हमारा कितना है, बारह सौ इंटू सौ। दो जीरो से दो जीरो कट गए, तीन चार को बारह, ऊपर बचा मित्रों सौ, सौ बटे चार बराबर पच्चीस परसेंट का लाभ। कितना मित्रों? पच्चीस परसेंट का लाभ हो गया। C is a correct answer. ये हमारा मित्रों आपका है। चलिए इसमें मित्रों दूसरा टाइप में हम कैसे बात कर सकते हैं। फर्स्ट टाइप आप लोगों ने अच्छे से देख लिया, दूसरा इसको कैसे लगा सकते हैं, दूसरी विधि इसमें क्या है, दूसरे टाइप में कैसे इसको लगा सकते हैं, आइए बात करते हैं। दूसरी मित्रों इसमें एक टाइप, दूसरा टाइप है, जैसे कि मान लीजिए कह दे क्या वस्तु हमारी कितनी की है, बारह सौ की, और बेची कितने की गई, पंद्रह सौ की। तो मित्रों इसका एलसी मतलब इसको अनुपात में बदल लीजिए, दो जीरो से एक कट गए, तीन चौक बारह, तीन पचे पंद्रह, कितना, चार अनुपाते पाँच, चार अनुपाते पाँच। मित्रों हमारा क्या है, चार अनुपाते पाँच। अब इसमें पूछ रहा प्रतिशत लाभ, तो यहाँ से कितने का लाभ मित्रों, एक का लाभ। एक का लाभ कहाँ से, क्रय मूल्य एक बटे चार इंटू सौ, कितना मित्रों, पच्चीस परसेंट। ये देखिए ये हमारा इस क्वेश्चन का दूसरा टाइप हो गया। कुछ ना करिए मित्रों, क्या पूछा है, क्रय मूल्य कितना है, विक्रय मूल्य क्या है, अनुपात ने बदल ये लगा दिए। अब जैसे मित्रों इसका एक टाइप और हो जाता है, दो टाइप इसके इसमें हम आपको बता दिए, एक टाइप और आप देख लीजिए। जैसे कि मित्रों कह दे कि क्या, जैसे कि एक मित्रों इसका थर्ड टाइप क्या है, दो टाइप में तो बात कर चुके, तीसरा इसका है, जैसे कह रहा क्रय मूल्य, क्रय मूल्य मित्रों कितना है, बारह सौ, क्रय मूल्य कितना है बारह सौ, और पंद्रह सौ रुपये क्या विक्रय मूल्य है, विक्रय मूल्य है। आइए भी मित्रों बात करते हैं, इसको काटते हैं, दो जीरो से दो जीरो, तीन चौको बारह, तीन पचे पंद्रह। तो मित्रों हमारा यहाँ क्या है, क्रय मूल्य कितना है चार, विक्रय मूल्य हमारा पाँच। लेकिन मित्रों थोड़ा सा रुक जाइए एक मिनट, यहाँ गलती हो रहा है। क्या है क्वेश्चन, एक पंखा क्रय मूल्य बारह सौ रुपये और पंद्रह सौ रुपये में बेचा जाता है, तो उसका क्रय मूल्य, चलिए कहने का मतलब ये है, जैसे कोई वस्तु मित्रों क्रय मूल्य, क्रय मूल्य हमारा मित्रों कितना है इसमें बारह सौ, बारह सौ, और इसका मित्रों जैसे पूछा जाए विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य कितना है मित्रों पंद्रह सौ, दो जीरो से दो जीरो काटो, तीन चार तीन, तीन चौको बारह, तीन पचे पंद्रह। मित्रों क्रय मूल्य क्या हो गया, क्रय मूल्य अनुपाते विक्रय मूल्य। क्रय मूल्य हमारा कितना है मित्रों? पाँच अनुपाते चार। ये हमारा पाँच अनुपाते चार होगा क्रय मूल्य, क्रय और ये। अब इसमें अगर हम मित्रों लाभ निकालें यहाँ से, क्या लाभ हमारा होता है? विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। विक्रय मूल्य पाँच, लाभ कहाँ कितना है? चार। कितना आया? एक। एक कहाँ से? क्रय मूल्य से। क्रय मूल्य से लाभ हमारा आया एक बटे चार इंटू सौ, कितना मित्रों? पच्चीस परसेंट आ गया। ये रहा हमारा ये। अब आप लोगों को जो इसमें मित्रों अच्छा लगे आप वो कर लीजिए। चलिए मैंने इस क्वेश्चन इस क्वेश्चन पे तीन टाइप बताने का प्रयास किया। चलिए चलिए जी, अब जैसे मित्रों एक क्वेश्चन इसी में बन जाए, वो जैसे कह दे कि अब इसी में एक हानि वाला क्वेश्चन बन जाए मित्रों, हानि पे जैसे कह दे कि कोई वस्तु क्रय मूल्य, क्वेश्चन इसी पे है मित्रों, इसी पे हम दूसरा क्वेश्चन बना रहे हैं। पंद्रह सौ का क्रय मूल्य है और विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य कितना है? बारह सौ रुपये। पंद्रह सौ रुपये पे खरीदी गई, बारह सौ पे बेची गई, तो प्रतिशत हानि, हानि कितनी मित्रों इसमें होगी? हानि क्रय मूल्य बराबर क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य। हम इसमें आपको एक ही कुछ टाइप बताएंगे। जैसे कि हम दूसरा क्वेश्चन है मित्रों हमारा, इसका हम क्वेश्चन अपने से क्या बनाए, कोई वस्तु है पंद्रह सौ पंद्रह सौ की खरीदी गई और बारह सौ रुपये में बेच दी गई, तो उसके प्रतिशत हानि कितनी होगी, कितने परसेंट होगी। आइए हानि निकालने, क्रय मूल्य कितना है मित्रों? पंद्रह सौ और बारह सौ, तो कितने की हानि? तीन सौ की हानि। तीन सौ की हानि मित्रों कहाँ से? क्रय मूल्य। अब ये आ गया तो हानि बराबर, तो हानि हो गई मित्रों। हानि प्रतिशत पूछा है, क्या हानि प्रतिशत पूछा है? हानि प्रतिशत पूछा है, तो हानि प्रतिशत हमारा मित्रों होती है हानि बटे क्रय मूल्य इंटू सौ। मैं तो मित्रों बेसिक से ही लगाता हूं, आपको जिस टाइप से लगाना हो, मैंने तीन टाइप और बता दिया, आप किसी भी टाइप से लगा सकते हैं। ये हो गया। अब आइए मित्रों, इसमें हम हानि कितना दिया है, तीन सौ की कहाँ से, पंद्रह सौ गुणे सौ, दो जीरो से ये काट दिए, तीन पचे पंद्रह काट दीजिए, पाँच आ गया बीस, पाँच बीस, कितनी, बीस परसेंट की हानि। कितने की मित्रों, बीस परसेंट की हानि। चलिए आगे आपको अच्छे, आशा करता हूँ आपको दोनों क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे। पहला क्वेश्चन जो क्वेश्चन दिया था मित्रों, उसी क्वेश्चन पे मैं आपको प्रतिशत लाभ पर भी दिखा बता दिया और उसी का पलट के मैं प्रतिशत हानि पर भी बता दिया। चलिए अब बात करते हैं मित्रों, हमारा से एक टाइप यहाँ से ख़त्म होता है, आते हैं मित्रों हम दूसरे टाइप की ओर। जैसे कि दूसरा टाइप हमारा मित्रों क्या है, सर सर क्वेश्चन लगा दीजिए दूसरे टाइप का।
चलिए मित्रों, आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा। सर दूसरे टाइप का क्वेश्चन लगा दीजिए, जैसे कि मित्रों यहाँ से बन जाए। क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन हमारा ये कह रहा है, मैंने एक चित्र को मतलब दो सौ पच्चीस रुपये में खरीदा, उसकी सजावट में पंद्रह रुपये खर्च किया करके मैंने उसे तीन सौ रुपये में बेच दिया। उसके कहने का मतलब ये है मित्रों, आइए देखते हैं क्रय मूल्य। क्रय मूल्य मित्रों हमारा कितना है, दो सौ पच्चीस। दो सौ पच्चीस रुपये की तो खरीदा, प्लस उसमें अतिरिक्त कितना खर्च किया, अतिरिक्त पंद्रह रुपए लगा, मतलब ये हमारा कौन सा हो जाता है, अत, अति, अरे यार एक्स्ट्रा खर्च है, क्या एक्स्ट्रा खर्च, खर्च ये हमारा मित्र हो गया एक्स्ट्रा खर्च। तो टोटल हमारा क्रय मूल्य मित्रों क्या हो गया, ये हो गया दो सौ चालीस रुपए। क्या दो सौ चालीस रुपए क्रय मूल्य हमारा मित्र हो गया दो, दो सौ चालीस रुपए। फिर क्या कह रहा है वो, तीन सौ रुपए में बेच दिया, तो उसका मित्रों विक्रय मूल्य क्या हो गया, विक्रय मूल्य मित्रों हो गया तीन सौ रुपए। तो कोई व्यक्ति है दो सौ पच्चीस रुपए में चीज चित्र खरीदता है, पंद्रह रुपए उसकी सजावट में लगाता है, तो टोटल कितने, दो सौ चालीस रुपए की उसे वस्तु पड़ गई। आइए बात करते फिर उसका विक्रय मूल्य तीन सौ रुपये है, तीन सौ रुपये विक्रय मूल्य में बेच देता है। तो फिर क्या पूछा है, तो तद मेरे लाभ का प्रतिशत बताइए, मतलब इसमें कितने प्रतिशत का लाभ हुआ उसे, मतलब उसके वस्तु में कितने प्रतिशत का मित्रों लाभ हुआ, प्रतिशत लाभ पूछा है। तो मित्रों लाभ हमारा क्या हो जाएगा, देखो मुझे बेसिक ही से लगाना पसंद है, आपको जो टाइप मैंने बता दिया है, अब इसमें भी दो, दो टाइप तो और बता दूंगा। प्रतिशत लाभ हमारा ये है, प्रतिशत लाभ हमारा क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य हमारा है मित्रों तीन सौ माइनस दो सौ चालीस कितना आ गया, साठ। हमारा लाभ आ गया साठ। तो प्रतिशत लाभ पूछा, अब क्या पूछा है मित्रों, प्रतिशत लाभ, लाभ प्रतिशत पूछा है, तो लाभ हमारा कितना है मित्रों साठ का, क्रय मूल्य हमारा कितना है मित्रों दो सौ चालीस का इंटू सौ, दो सौ चालीस इंटू सौ, ये जीरो से ये जीरो, छह चौको चौबीस, काट दो कितना, पच्चीस परसेंट का लाभ। ये हमारा आंसर हो गया। आंसर कौन सा सही होगा, B is a correct answer. चलिए आशा करता हूं मित्रों आपको यहाँ तक अच्छे से चीज़ें समझ में आई होंगी। और दूसरा टाइप इसको मित्रों ये हो सकता है, चलिए आइए बात करते हैं हम।
इसी को दूसरी विधि से कैसे लगा सकते हैं, ये तो बेसिक था। अब इसको आइए मित्रों दूसरे टाइप से कैसे लगाते हैं। दूसरा टाइप हमारा मित्रों ये है, जैसे कि क्या कह रहा है, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य अनुपाते विक्रय मूल्य, क्रय मूल्य अनुपाते मित्रों विक्रय मूल्य। क्रय मूल्य हमारा क्या है 240 और विक्रय मूल्य क्या है 300। अब यहाँ से मित्रों आप काटने का प्रयास करिए, इसको काटे इसको काटे, छह चौक चौबीस, छह पंच तीस, पाँच अनुपाते चार, कितने का फायदा एक का, कहाँ से, एक बटे चार से कितना सौ, कितना मित्रों पच्चीस परसेंट का लाभ। आशा करता हूँ मित्रों यहाँ से आपको अच्छे से समझ में आ गया। चलिए अब मित्रों बात करते हैं हम अगले क्वेश्चन की। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन में। चलिए अब मित्रों हमारा यहाँ से ये भी खत्म होता है। अब अब आके बात हम अगले टाइप की बात करते हैं। सर अगला टाइप में क्वेश्चन क्या है, सीरीज पे लगाइए। अब अब मित्रों अब, अब हम बात करते हैं, ये हमारा यहाँ से टॉपिक चेंज होता है, अगले उसमें टाइप में बात करते हैं। दूसरा टाइप हमारा मित्रों यहाँ से क्या है, टाइप है, टाइप हमारा ये तीसरा है। दो टाइप के क्वेश्चनों में तो मित्रों साधारण प्रश्नों में दो टाइप में बात करिए। तीसरा टाइप हमारा मित्रों क्या है, जब कोई वस्तु एक बार बेची जाए, क्या मतलब जब कोई वस्तु एक बार बेची जाए, एक बार बेची जाए। कहने का मतलब यह है मित्रों, क्वेश्चन में आपको बेचने की जगह एक बार दी रही होगी, मतलब जब कोई वस्तु एक बार बेची जाए। तो इसमें कैसे प्रश्न आते हैं आइए मित्रों देखते हैं। अब इसे सर क्वेश्चन लगाइए, इसमें सर आप क्वेश्चन लगा दीजिए। सर आप इसमें चार सात नंबर क्वेश्चन लगाइए, सात नंबर से फिर उसको पलट के लगाएंगे। चलिए बात क्या है, सात नंबर क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, कह रहा है मित्रों कोई वस्तु, कोई व्यक्ति एक साइकिल को चौदह सौ रुपये में खरीदता है और उसे पंद्रह सौ रुपये की हानि पर बेच देता है, उस साइकिल का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। कहने का मतलब मित्रों ये है, आइए हम बात करते हैं इसमें, वो कह रहा है कोई व्यक्ति, कोई व्यक्ति एक साइकिल चौदह सौ रुपये में खरीद रहा है मित्रों, तो उसका क्रय मूल्य क्या है, क्रय मूल्य उसको मित्रों चौदह सौ रुपये है। अगर चौदह सौ रुपये उसका क्रय मूल्य है तो उसे पंद्रह परसेंट की हानि पर बेचता है, तो उस साइकिल का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। मतलब चौदह सौ रुपये की कोई वक्त उसका वस्तु है खरीदता है और पंद्रह परसेंट हानि पर बेच देता, कितने परसेंट हानि पर, पंद्रह परसेंट हानि। पंद्रह परसेंट हानि का मतलब मित्रों पचासी परसेंट में बेचता है। चलिए फिर आगे क्या कह रहा है मित्रों, उस साइकिल का विक्रय मूल्य बताइए। कहने का मतलब उस साइकिल का मित्रों विक्रय मूल्य पूछ कह रहा है, विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य उसका पूछ रहा है। आइए अब हम बात करते हैं विक्रय मूल्य की। विक्रय मूल्य पूछ रहा है मित्रों, तो वस्तु कितने की है हमारी मित्रों? चौदह सौ रुपये की। और पूछ क्या रहा है, पंद्रह परसेंट छूट दी जाती है। उस साइकिल का विक्रय मूल्य बताइए। चौदह सौ रुपये की हमारी मित्रों वस्तु है, पंद्रह परसेंट की छूट तो बेच कितने की रहा है? पचासी परसेंट पे मित्रों सौ लगा दीजिए ये। आइए मित्रों बात करते हैं, दो से ये जीरो को दो जीरो से काट दीजिए, अब इसका आपस में गुणा कर दीजिए। विक्रय मूल्य चौदह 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 अट्ठाईस चौदह तीन बयालीस चौदह पाँच सत्तर, सत्तर कर जीरो हासिल आ गए सात, चौदह अट्ठे, चौदह चौदह अट्ठे हमें लग रहा है चौदह दूनी अट्ठाईस चौदह बयालीस चौदह छप्पन चौदह पाँच सत्तर चौदह चौरासी चौदह चौदह चौरासी चौदह सत्तर अट्ठानवे, चौदह सत्तर अट्ठानवे चौदह अट्ठे एक सौ बारह, एक सौ बारह और सात, एक सौ बारह और सात जोड़ दिए तो एक सौ उन्नीस, एक सौ उन्नीस ये ये मित्रों हमारा हो जाएगा ग्यारह सौ नब्बे रुपये। तो मित्रों विक्रय मूल्य हमसे पूछा है, तो हमारा मित्रों विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा? ग्यारह सौ नब्बे रुपये। तो इसमें ऑप्शन हमारा कौन सा सही हो रहा है? ग्यारह सौ नब्बे, B is a correct answer. आशा करता हूँ मित्रों आपको समझ में आएगा। कह रहा है उस साइकिल का क्रय मूल्य कितना है? चौदह सौ रुपये, पंद्रह परसेंट हानि पर बेची जाती है, तो मतलब कितने पे बेची जाए? पचासी पर बेची गई। आइए पूछा विक्रय मूल्य यहाँ निकालने के बाद किया है विक्रय मूल्य। एक, एक देखो साफ लिखा है, कोई वस्तु एक बार बेची जाए तो एक ही बार बेची गई है कितने? पंद्रह परसेंट हानि पर, मतलब कितने? पचासी रुपये में। तो विक्रय मूल्य निकाले, विक्रय मूल्य मतलब हमारा होता है क्रय मूल्य बटे जितने में वस्तु बेची जाए शेष गुणे सौ, ये होता है। तो चौदह सौ गुणे पचासी कर दिए, काट के आंसर निकला लिए कितना? ग्यारह सौ नब्बे। आशा करता हूँ मित्रों आपको यहाँ से अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको नहीं समझ में आया तो इसका आप दूसरा टाइप मुझसे भी देख सकते हैं, क्योंकि आज हम बोल ही दिए थे कि एक एक क्वेश्चन को दो दो तीन तीन बार बताने का प्रयास करेंगे। चलिए आइए देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। कोई व्यक्ति चौदह सौ रुपये में, चलिए चलिए ठीक है, आइए हम बात करते हैं मित्रों। वो कह रहा है कितने में सेलिंग प्राइस, कितने में? पचासी परसेंट में बेचा, पचासी परसेंट, अरे यार सॉरी एक मिनट रुकना, कितने पे? पचासी परसेंट, पचासी परसेंट पे बेचना। फिर कह रहा है उसे अच्छा ठीक, ओके, आइए देखते हैं। कहने का मतलब उसके ये है, दूसरा टाइप इसमें मतलब सौ रुपए की कोई वस्तु है, पचासी रुपए में बेच रहा है, पचासी रुपए में बेच रहा है, तो उसे सौ रुपए की कोई वस्तु है पचासी रुपए में बेच रहा है। आइए बात करते हैं, तो इसका प्रतिशत क्या बन जाएगा, पाँच से काटो, पाँच से काटो मित्रों बीस, और पाँच से काटो सत्रह, कितना सत्रह, मतलब इसका रेशियो क्या बन गया मित्रों बीस और सत्रह। फिर क्या है, फिर उसमें क्या पूछा है, उस साइकिल का विक्रय मूल्य पंद्रह रुपए, मतलब उस साइकिल का विक्रय मूल्य, तो तो मित्रों सौ पर सौ में सौ परसेंट उसका कितना है भाग, बीस भाग है सौ का, अनुपात बदले तो बीस आया, बीस नहीं बी वो कह रहा है कितना है चौदह सौ, चौदह सौ, तो वो तो सत्रह रुपए में बेचने पर उसे कितने में मिलेगा, तो मित्रों सत्रह रुपए में बेचने पर उसे कितने का, मतलब विक्रय मूल्य, फिर आ गया ना विक्रय मूल्य, मतलब सत्रह रुपए में बेचने में उसे कितने की वस्तु पड़ेगी, तो मित्रों चौदह सौ बटे बीस इंटू सत्रह, ये हो गया। ये जीरो से ये जीरो काट दिए, सात से दो से काट दीजिए सत्तर, सात सत्ता उनचास, चौदह सौ सत्रह, हाँ सत्रह, और ये सत्तर कितने, सत्रह और सत्तर का गुणा कर लीजिए मित्रों, जीरो आ गया, सात सत्ता उनचास केरी नौ आ गए, हाथ आ गए कितने चार, सात एक के सात, सात चार ग्यारह, ग्यारह सौ नब्बे। हमारा कहने का मतलब मित्रों ये है ग्यारह सौ नब्बे यहाँ से आ गया, मतलब हम टोटल कितना मान लीजिए सौ परसेंट हमारी चीज़ है, पंद्रह परसेंट की छूट देता है, कितने की, पचासी की बेचा, उसमें दिया है सौ पर, माना हम मित्रों यहाँ से माना सौ परसेंट की हमारी चीज़ है और पंद्रह परसेंट की छूट देता है, तो मित्रों उसका रेशियो हमारा बीस और सत्रह का बच गया। तो कह रहा है बीस रुपए की वस्तु नहीं है, कितने चौदह सौ रुपए की है, बीस बराबर चौदह सौ, तो हम निकाल लिए सत्रह निकालना है हमें, तो कर दिए सत्रह, विक्रय मूल्य सत्रह, चौदह सौ बटे बीस गुणे सत्रह कर दिए, डायरेक्ट आंसर निकालिए ग्यारह सौ नब्बे। आशा करता हूँ मित्रों आपको यहाँ अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए अब बात करते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। सर अगला क्वेश्चन लगाइए। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा मित्रों, इसमें क्या कह रहा है, एक दुकानदार किसी वस्तु को एक सौ चालीस रुपए में बेचकर तीस परसेंट की हानि उठाता हुआ। गजब का क्वेश्चन है। चलिए आप लोगों को सामने क्वेश्चन लगा है, आप लोग क्वेश्चन देखिए, तब तक हम जल जल ग्रहण कर लें।
आइए बात करते हैं, क्या कह रहा है, एक दुकानदार किसी वस्तु को एक सौ, एक दुकानदार किसी वस्तु को एक सौ चालीस रुपए में बेचकर तीस परसेंट की हानि उठाता है। कहने का मतलब बेचकर एक सौ चालीस रुपए में बेचकर तीस परसेंट की हानि, मतलब मित्रों हमारा क्या है, दूसरा टाइप यहाँ से सेकंड टाइप है क्या, विक्रय मूल्य। क्या विक्रय मूल्य मित्रों हमारा कितना है, एक सौ चालीस रुपये। वो एक सौ चालीस रुपये पे बेच करके तीस परसेंट की हानि उठाता है। कितने, तीस परसेंट की हानि। कितने परसेंट की हानि उठाता है, तीस। तीस प्रतिशत की हानि उठाया है तो मतलब कितने पे, सत्तर रुपये, सत्तर परसेंट। चलिए ये बचा हमारा सत्तर परसेंट। आ जाइए फिर क्या कह रहा है क्वेश्चन, उस वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। क्या, उस वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। आइए मित्रों, अब मित्रों यहाँ क्या है, एक सौ चालीस रुपए की खरीदता है, तीस परसेंट हानि, सत्तर पर बेच देता है, ये सौ रुपये होगा। तो क्या पूछा है उसका क्रय मूल्य, क्रय मूल्य निकाल रहे हैं। एक सौ चालीस की बेचता है, तीस परसेंट की छूट देता है, तो वस्तु कितने की बची, सत्तर की। तो सत्तर ये कर दिए, जीरो से जीरो काट दिए, सात से काटे सात दो नाम चौदह, तो उसका क्रय मूल्य क्या हो गया मित्रों, दो सौ रुपये। क्या, दो सौ रुपये आंसर। कौन ऑप्शन कौन सा है, A is a correct answer. चलिए दूसरी बात मित्रों क्या करते हैं, आइए दूसरी बात, दूसरे से इस, इस क्वेश्चन को हम कैसे लगा सकते हैं मित्रों, दूसरे टाइप से इस क्वेश्चन को हम, हम लगा सकते हैं। कितने परसेंट की मित्रों छूट देता है, तीस परसेंट की ना, उसमें कह रहा है तीस परसेंट की छूट देता है, तो सत्तर परसेंट क्या हो गया हमारा विक्रय मूल्य, सत्तर परसेंट बराबर विक्रय मूल्य, तो सत्तर परसेंट बराबर क्या है, एक सौ चालीस। सत्तर परसेंट बराबर एक सौ चालीस है, तो मित्रों सत्तर परसेंट बराबर एक सौ चालीस, तो एक परसेंट बराबर सत्तर परसेंट बराबर एक सौ चालीस, तो सौ परसेंट बराबर एक सौ चालीस बटे सत्तर इंटू सौ, जीरो से जीरो काट दिए, सात दो नाम चौदह, दो कितना आ गया दो सौ। सौ परसेंट हमारा क्या आ गया दो सौ, तो दो सौ हमारा क्या हो गया मित्रों, क्रय मूल्य। आशा करता हूँ मित्रों आपको यहाँ से बहुत अच्छे में समझ में आया होगा। चलिए और, और एक बार बताएं अलग विधि से, दो टाइप तो हो गया, चलिए तीसरा देख लीजिए। आप जितनी बार कहेंगे उतनी बार मैं बताने का इच्छुक रहूंगा। मतलब वो कह रहा है, आइए माते माना।
माना टोटल हमारा कितना है, सौ परसेंट, सौ परसेंट है, सत्तर पे सामान बेची जाती है, सौ परसेंट सत्तर। अब इसको मित्रों रेशियो में अगर बदले, बदला जाए किसमें, रेशियो में, तो ये क्या आ जाएगा, अनुपात में अगर इसको मित्रों बनाया जाए तो ये मित्रों हमारा अनुपात हो जाएगा दस अनुपात सात। कितना मित्रों, दस अनुपात सात। अब बात यहाँ है दस अनुपात सात, तो सौ की खरीदी में सौ परसेंट हम माने, सौ परसेंट चीज को सत्तर रुपए में बेचा जाता है, ऐसे समझिए। तो मित्रों हमारा सत्तर बेचा जाता है, वो कह रहा है सत, यहाँ आ गया रेशियो में बदले तो दस की वस्तु सात में बेची जाती है, तो सात में नहीं, वो कह रहा है एक सौ चालीस में बेची जाती है, सात नहीं एक सौ चालीस। सात का कितना गुना है मित्रों, ये सात का कितना गुना है, बीस गुना है कि नहीं ये? तो जब सात का बीस गुना तो दस का बीस गुना कर दीजिए, दस गुणे बीस कितना आ गया मित्रों, दो सौ। आशा करता हूं आपको यहां से अच्छे समझ में आ गया हो। कहने का मतलब ये है टोटल हम मान लें सौ परसेंट, सौ परसेंट हमारी कोई चीज़ है, उसमें तीस रुपए की छूट मतलब सत्तर रुपए की बेचे, रेशियो में बदले मित्रों दस और सात, मतलब दस रुपए की बस सात रुपए में बेच रहे हैं। वो कह रहा सात रुपए में नहीं एक सौ चालीस रुपए में बेच रही, तो सात का मित्रों कितना गुना है, बीस गुना है। तो उसी प्रकार जब ये बीस गुना तो उसका टोटल क्रय मूल्य में बीस गुना कर दीजिए, तो सात गुणे बीस, वो दस, दस गुणे बीस कितना हो गया, दो सौ। क्रय मूल्य उसका मित्रों क्या हो गया, क्रय मूल्य। ये हमारा मित्रों हो जाता है क्रय मूल्य और ये हो जाता है विक्रय मूल्य। चलिए आशा करता हूं मित्रों आपको यहां तक अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप दो फिर क्लास को बैक करना। तीन टाइप मैंने बताया, हर आपको एक क्वेश्चन पे तीन टाइप बताने का प्रयास किया है, तीन से चार टाइप बताने का प्रयास किया है। अगर आपको ये लग रहा है कि एक टाइप अगर आपको और बता दिया जाए तो चलिए अगले क्वेश्चन जब दूसरा क्वेश्चन कोई कराया जाएगा तो उस पर हम दूसरा टाइप कराएंगे। आइए मित्रों हम बात करते हैं आज। अब यहाँ मित्रों क्या है, ये भी हमारा टाइप यहाँ से ख़त्म होता है। हम हर टाइप में एक एक क्वेश्चन की बात, दो दो क्वेश्चन, तीन तीन क्वेश्चन की बात कर रहे हैं। और वैसे तो क्वेश्चन एक एक टाइप पे क्वेश्चन तो बहुत दे रखे हैं मित्रों। मेरा काम है आपको क्वेश्चन से परिचय कराना, प्रैक्टिस करना आपका काम है। आप जितनी अच्छी प्रैक्टिस करेंगे आप मुझसे अच्छा भी लिख सकते हैं और मुझसे अच्छी आपकी मैथ हो जाएगी। लेकिन कब? जब आप प्रैक्टिस करेंगे तब। अगर आप अन्यथा प्रैक्टिस नहीं करेंगे मित्रों तो आपको जो चीज़ें आती हुई वो भी भूल जाएंगी। चलिए आइए बात करते हैं। अगला टाइप हमारा क्वेश्चन क्या है, जब कोई वस्तु दो बार बेची जाए, कितने बार?
दो बार बेची जाए। आइए, कह रहा है जब कोई वस्तु मित्रों दो बार बेची जाए, कितने में? दो बार बेची जाए। आइए अगला टाइप है हमारा, ये थर्ड टाइप है। चलिए सर इसका एक क्वेश्चन लगाइए, जब कोई वस्तु दो बार बेची जाए। आइए मित्रों हम बात करते हैं। क्वेश्चन है, किसी वस्तु को बहत्तर रुपए में बेचने पर दस परसेंट की हानि होती है। अगर पाँच परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए उस वस्तु का विक्रय मूल्य क्या होगा? दो बार दे दिया ना, एक बार दस परसेंट हानि और दूसरी बार पाँच परसेंट लाभ। दो दो बार बात कर दिया, एक बार वस्तु हानि पर बेची जाए, एक बार लाभ पर बेची जाए, दो बातें हो गई। चलिए ये क्वेश्चन फिर एक बार आप पढ़िए। क्वेश्चन कह रहा है किसी वस्तु को बहत्तर रुपए में बेचने पर दस परसेंट की हानि होती है। कितनी? दस परसेंट की हानि। तो पाँच परसेंट लाभ कमाने के लिए उसे कितने पे वस्तु बेचनी पड़ेगी? आइए माना माना मित्रों हमारा क्रय मूल्य कितना है? एक्स रुपए। माना मित्रों हमारा क्रय मूल्य क्या है मित्रों? एक्स रुपए। वो कह रहा है एक्स रुपए में बेचने पर कितने की? दस परसेंट की। दस परसेंट की। दस परसेंट का मतलब नब्बे बटे सौ, तो ये हो जाएगा नब्बे एक्स बटे सौ। फिर क्या कह रहा है मित्रों, दस परसेंट का लाभ, तदनुसार पाँच परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए उस वस्तु को, उस वस्तु का विक्रय मूल्य, मतलब तद कितने लाभ? आइए पाँच परसेंट का लाभ कमाने के लिए उसे कितना बेचना पड़ेगा? तो वो कह रहा है जब कोई वस्तु माना विक्रय मूल्य एक्स है, एक्स को दस परसेंट हानि पर बेचा गया तो नब्बे पर बेचा, वो कह रहा है नब्बे पर बराबर कितना है? बहत्तर है। आइए मित्रों बात करते हैं, इस जीरो से इस जीरो को काट दो, नौ अठी बहत्तर कर दो, एक्स बराबर दस है, दस इंटू आठ कर दो अस्सी। एक्स का मान मित्रों हमारा क्रय मूल्य क्या निकल आया मित्रों? अस्सी रुपए। अब हमारा मित्रों क्रय मूल्य निकल आया है, तो अब हम इसी क्रय मूल्य पे लाभ और हानि दोनों दिखा लेंगे। क्या? लाभ और हानि मित्रों दोनों दिखा लेंगे। आइए बात कर रहे हैं, अस्सी रुपए की कोई वस्तु है, हमारा मित्रों क्या है? अस्सी की वस्तु है। अब वो कह रहा है उसमें पाँच परसेंट लाभ कमाने के लिए एक सौ पाँच परसेंट लाभ कहाँ से? सौ से। आइए बात करते हैं, बीस चौक अस्सी, बीस पंचे सौ, पाँच से काटिए इक्कीस पंचे एक सौ पाँच, तो कितना आ गया? इक्कीस चौक चौरासी। ये हमारा मित्रों वो वस्तु हमारी क्या होगी? नया विक्रय मूल्य हमारा क्या हुआ? नया विक्रय मूल्य दो विक्रय मूल्य हो गए। पुराना विक्रय मूल्य दस परसेंट हानि पर था और वो अस्सी रुपये हो गया, और पुराना हो गया ये हमारा चौरासी रुपये। तो चौरासी रुपये किस ऑप्शन पे है मित्रों? D is a correct answer. उसके कहने का मतलब ये था, हमने क्या किया मित्रों, वो कह रहा था एक वस्तु जो बहत्तर रुपए में बेचने पर दस परसेंट की हानि होती है, तो पाँच परसेंट का लाभ कमाने के लिए उस वस्तु को कितने विक्रय मूल्य पे बेचा जाए। हम कुछ नहीं किए मित्रों। मान लिए मित्रों यहाँ से क्या, हम यहाँ से माने क्रय मूल्य हमारा कितना है एक्स, क्रय मूल्य मान लिए एक्स। अब वो एक्स पे दस परसेंट की छूट देता है, हम माने तो एक्स बराबर नब्बे बटे सौ, तो नब्बे एक्स बराबर सौ बराबर कितना बहत्तर, बहत्तर रुपये पे दे रहा था ना बहत्तर, काटे यहाँ से एक्स का मान कितना आ गया मित्रों हमारा अस्सी। फिर एक हमारा एक्स का मान आ गया अस्सी, तो एक्स अस्सी में अब अस्सी रुपए की चीज़ पे अगर एक पाँच परसेंट का लाभ कमाया जाए तो अस्सी गुणे एक सौ पाँच बटे सौ करके निकाल लिए कितने पे, नए नया विक्रय मूल्य हमारा मित्रों कितना हो गया चौरासी। आशा करता हूँ मित्रों आपको यहाँ से अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए इसका दूसरा देख लीजिए क्या है। आइए हम बात करते हैं मित्रों, हम, हमें लग रहा है हमारा टाइम हो गया है, और चलिए देखते हैं, तब तक एक क्वेश्चन और करा देते हैं। चलिए क्वेश्चन इसका, इसका एक टाइप देख लीजिए कैसे क्वेश्चन आ, आगे हल होगा। क्या है क्वेश्चन हमारा, क्या है वो कह रहा है दस परसेंट हानि पर बेचा गया, तो नब्बे परसेंट क्या हो गया उसका विक्रय मूल्य। क्या हो गया मित्रों, विक्रय मूल्य। दस परसेंट हानि पर बेचा गया, विक्रय मूल्य कितना हो गया नब्बे प-, तो वो कह रहा है विक्रय मूल्य हमारा कितना है दस प-, दस परसेंट हानि मतलब नब्बे परसेंट बराबर विक्रय मूल्य। तो मित्रों नब्बे परसेंट उसका विक्रय मूल्य कितना है बहत्तर रुपये। नब्बे कितना है उसका मित्रों बहत्तर रुपये। तो एक परसेंट हमारा क्या हो जाएगा बहत्तर बटे, अरे यार सॉरी, बहत्तर बटे नब्बे। तो मित्रों सौ परसेंट यहाँ से हम निकाल लेंगे, बहत्तर बटे नब्बे गुणे सौ, ये हमारा मित्रों यहाँ से हो जाएगा क्या ये। अब, अब मित्रों इसको काटिए, इससे इसको काट दीजिए, नवटी बहत्तर कितना आ गया अस्सी रुपये। तो हमारा क्या निकल आया अस्सी रुपये। सौ परसेंट हमारा क्या निकल आया अस्सी रुपये निकल आया। लेकिन अब वो कह रहा है एक, ए, कह रहा है पाँच परसेंट का लाभ हो, सौ परसेंट तो हमारा निकल आया, ये हमारा सौ परसेंट अस्सी निकल आया। अब कह रहा है कितने में पाँच परसेंट का लाभ हो, कहाँ से अस्सी से पाँच परसेंट का लाभ हो बटे सौ। काट दीजिए ये जीरो से ये नहीं, बीस चौक अस्सी, बीस पंचे सौ, पाँच से काट दीजिए इक्कीस, इक्कीस चौक चौरासी, ये हमारा आंसर हो गया। आशा करता हूँ मित्रों आपको यहाँ से अच्छे में अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये हमारा आंसर हो गया। चलिए।
आइए चलिए दो टाइप हो गए, और एक टाइप आप इसका देखेंगे क्या? चलिए और क्वेश्चन इसमें सीरीज में क्या है हमारे, और कोई क्वेश्चन बच रहा है? चलिए जैसे कि इसका एक टाइप अगर हम आपको आप लोगों को और बताएं, मेरे दिमाग में एक बात और चलते चलते याद आ गई। मान लीजिए कितने परसेंट की हानि है, मतलब हमें हानि लाभ कितने पे दिखाना पड़ता है मित्रों, सौ परसेंट पे ही हानि लाभ दिखाएंगे, सौ परसेंट पर हानि लाभ दिखाएंगे। तो वस्तु हमारी कितनी की है, सौ की, कितने परसेंट की हानि, दस परसेंट की हानि। मतलब उसके कहने का मतलब मित्रों ये है कि एक मिनट, सौ परसेंट की चीज दस परसेंट की हानि, और कह रहा है कितने परसेंट का लाभ कमाना है, एक पाँच परसेंट का लाभ कमाना है, बन पाते। जब दस परसेंट की हानि होती है तो वस्तु कितने की बेचता है, बहत्तर की। जब एक सौ परसेंट का लाभ कमाता है तो वस्तु कितने की बेचता है, नहीं पता, एक्स मान लीजिए। अब मित्रों यहीं से काट लीजिए, आ जाएगा हमारा यहीं से काटने पर। चलिए देखते हैं, अगर लग जाए तो अच्छी बात है, जो हम सोचे थे अगर हो जाए तो सही है। आइए बात करते हैं। अठारह, अठारह पंचे नब्बे, इक्कीस, अठारह चौक बहत्तर, इक्कीस चौक चौरासी, इक्कीस चौक चौरासी। ये हमारा सबसे अच्छा अच्छा टिक लगी। चलिए मित्रों यहीं से विदा लेते हैं आप लोगों से। आज हम लोगों ने आपको हर टाइप में एक क्वेश्चन पे तीन तीन चार चार विधि मैंने बताने का प्रयास किया। आप लोग अपने मित्रों को क्लास भेजिए, अच्छी लगेगी। एक क्वेश्चन चार टाइप, एक क्वेश्चन तीन टाइप। आप लोगों को चीज़ अच्छी लगी होगी, कमेंट पे फीडबैक अच्छा देना मित्रों, जो आपको लगे। चलिए मिलते हैं कल। चलते चलते अपने आसपास पड़ोस माताओं बहनों का सम्मान करिए। मिलते हैं कल मित्रों। जय हिंद, जय भारत।